नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दिल्ली से रांची लौटे राज्यपाल, अब राजभवन पर निगाहें। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता समाप्त होने की खतरे को लेकर Jharkhand में जारी राजनीतिक संकट के बीच राज्यपाल रमेश बैस बृहस्पतिवार को करीब एक सप्ताह लंबे दिल्ली दौरे से रांची लौटे। राजधानी दिल्ली रवाना होने से एक दिन पहले एक सितंबर को बैस ने सत्तारूढ़ संप्रग के विधायकों को आश्वासन दिया था कि वे लाभ के पद के मामले में सोरेन की विधानसभा सदस्यता समाप्ति के अनुरोध वाली अर्जी पर भारत निर्वाचन आयोग की सिफारिश पर स्पष्ट करेगी। राजभवन में आधिकारिक सूत्रों ने बताया, राज्यपाल रांची लौटे हैं, अभी तक उन्होंने कोई आदेश जारी नहीं किया है। भारत निर्वाचन आयोग ने अपना फैसला 25 अगस्त को राज्यपाल को भेज दिया था, जिसके बाद राज्य में राजनीतिक संकट पैदा हो गया है। हालाँकि निर्वाचन आयोग के फैसले की अभी तक औपचारिक घोषणा नहीं हुई है, लेकिन अटकलें हैं कि आयोग ने मुख्यमंत्री को विधायक के तौर पर अयोग्य घोषित करने की सिफारिश की है। 11 सितंबर से बारिश। बंगाल की खाड़ी के ऊपर बने कम दबाव के क्षेत्र के कारण Jharkhand में 11 सितंबर से एक बार फिर भारी बारिश हो सकती है। एक जून से शुरू होने वाले पूरे मानसून सीजन के दौरान बंगाल की खाड़ी के ऊपर बनने वाली यह छठी ऐसी प्रणाली होगी। मानसून के बाद की अवधि में भारी बारिश के कारण समग्र वर्षा की कमी में कमी आई है। मौसम विभाग के एक अधिकारी ने गुरुवार को यह जानकारी दी। बता दें, रांची मौसम विज्ञान केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद ने बताया है कि पश्चिम मध्य बंगाल की खाड़ी के ऊपर एक कम दबाव का क्षेत्र बना है। 48 घंटों के दौरान इसके और अधिक चिन्हित होने की संभावना है। Jharkhand सरकार बनाएगी सेंट्रलाइज्ड डेटा सेंटर। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने सभी सरकारी विभागों व कार्यालयों के लिए सेंट्रलाइज्ड डेटा सेंटर बनाने के निर्देश जैप आईटी को दिए हैं। उन्होंने गुरुवार को प्रोजेक्ट भवन में जैप आईटी की दसवीं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर की बैठक की अध्यक्षता करते हुए कहा कि अलग अलग डेटा सेंटर साइबर सुरक्षा के दृष्टिकोण से उचित नहीं है। सेंट्रलाइज्ड डेटा सेंटर होने से इसका मैनेजमेंट, मेंटेनेंस और मॉनिटरिंग बेहतर तरीके से करने से साइबर सुरक्षा की व्यवस्था को दुरुस्त किया जा सकता है। बता दें, छह सालों के अंतराल के बाद हुई इस बैठक में मुख्यमंत्री ने अधिकारियों को डेटा रिकवरी सेंटर और साइबर सिक्योरिटी रिस्पांस टीम बनाने के भी निर्देश दिए। इस मौके पर उन्होंने जैप आईटी द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं एवं सेवाओं की जानकारी ली।
मानव तस्करी की शिकार दो बच्चियाँ दिल्ली से मुक्त। Jharkhand के गोड्डा ज़िले से मानव तस्करी की शिकार दो बच्चियों को दिल्ली से मुक्त कराया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पहल पर दोनों बच्चियों को मुक्त कराया गया। अब सरकार दोनों के पुनर्वास की व्यवस्था करेगी। बता दें, इन दिनों Jharkhand सरकार की महिला एवं बाल विकास विभाग काफ़ी संवेदनशील है और लगातार मानव तस्करी के विरुद्ध काम कर रही है। टोल फ्री नंबर एक ज़ीरो पाँच आठ दो पर विभाग को गुप्त सूचना मिली थी कि गोड्डा की दो बच्चियों को दिल्ली में बेचा गया। उसके बाद नई दिल्ली में एक अपार्टमेंट से दोनों बच्चियों को सकुशल मुक्त कराया गया है। Jharkhand में धालभूमगढ़ एयरपोर्ट का विरोध। Jharkhand के पूर्वी सिंहभूम ज़िले के धालभूमगढ़ में एयरपोर्ट निर्माण के विरोध में देवसोल के ग्रामीणों ने बैठक की। इसकी अध्यक्षता ग्राम प्रधान दाखिन हंसदा ने की। बैठक में कहा गया कि एयरपोर्ट पाँचवें अनुसूचित क्षेत्र में है, यहाँ पेशा कानून लागू है, यहाँ ग्राम सभा सर्वोपरि है। इसके बावजूद सरकार एयरपोर्ट निर्माण की कोशिश कर रही है। ग्राम सभा की अनुमति के बिना एयरपोर्ट नहीं बनेगा। बता दें, पूर्वी सिंहभूम ज़िले के धालभूमगढ़ एयरपोर्ट का ग्रामीण विरोध कर रहे हैं। इसके खिलाफ उन्होंने बैठक की और रणनीति बनाई है। हेमंत सरकार ने आठ शहीद के आश्रितों को दी नौकरी, मंत्री चंपई सोरेन। गुआ गोलीकांड में शहीदों को श्रद्धांजलि देने पहुँचे Jharkhand के मंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि 1980 में हुए गुआ गोलीकांड में 11 आदिवासियों ने अपना बलिदान दिया था, लेकिन आज तक किसी ने शहीदों को सम्मान देने का कार्य नहीं किया। जैसे ही Jharkhand में झामुमो गठबंधन की सरकार बनी, मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने आठ शहीदों के आश्रितों को नौकरी देकर सम्मान देने का कार्य किया है। साथ ही उन्होंने कहा कि कोरोना काल में Jharkhand राज्य के मजदूरों को दूसरे राज्यों से लाकर सीएम ने बेहतरीन कार्य किया। कई मजदूरों को ट्रेन के अलावा प्लेन से भी लाया गया। उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री की ऐसी सोच जो प्रवासी मजदूरों का एक सम्मान के तहत लाने का कार्य किया है। जैसे जैसे Jharkhand में कोरोना से हमें नियंत्रण मिलने के साथ ही Jharkhand का पूर्ण विकास किया है। बोकारो के चंद्रपुरा स्टेशन के पास दो हिस्से में बटे मालगाड़ी डिब्बे। बोकारो जिला अंतर्गत Chandrapura station Dugda middling yard link line में गुरुवार को चलती अवस्था में एक रेलवे रैक दो हिस्से में बट गया। संयोग रहा कि इससे किसी तरह की बड़ी घटना नहीं घटी। गुरुवार की सुबह एक खाली रैक भया गया गोमो होकर चंद्रपुरा स्टेशन आया। यहाँ चालक और गार्ड को बदला गया। उक्त रैक को भोजूडीह जाना था, जिसे लिंक लाइन से निकाला गया। लगभग सात बजकर चालीस मिनट पर पोल संख्या डीजीडी आठ तेरह के पास अचानक यह रैक दो भागों में बट गया।
Ranchi के कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण को लेकर शुक्रवार से रूट डाइवर्ट। राजधानी Ranchi के कांटाटोली फ्लाईओवर निर्माण कार्य के कारण हो रहे ट्रैफिक जाम की समस्या निजात पाने के लिए ट्रैफिक पुलिस ने 9 सितंबर से ऑटो और ई रिक्शा का ट्रायल के आधार पर रूट डाइवर्ट किया है। वहीं कार और बाइक का रूट भी डाइवर्ट किया गया। बता दें, बिरसा चौक, सुजाता चौक, मुंडा चौक की ओर से कांटाटोली चौक की ओर जाने वाले ऑटो ई रिक्शा का परिचालन बहु बाजार चौक से कांटाटोली चौक की तरफ नहीं होगी। संबंधित मार्ग से आने वाले ऑटो और ई रिक्शा बहु बाजार चौक से करबला चौक, मिशन चौक, प्लाजा चौक, न्यूक्लियस मॉल चौक होकर अपने गंतव्य स्थान तक जाएंगे। जरूरतमंद बच्चों को करे जागरूक रायेश्वरी बी। देश एवं राज्य स्तर पर बच्चों के लिए कई नीतियों का निर्धारण किया गया है। उन्हीं नीतियों को धरातल पर उतारने के लिए समाज के हर बच्चे को, विशेषकर जरूरतमंद बच्चों को उनके अधिकार के प्रति जागरूक करना ही हमारा कर्तव्य है। कार्यशाला का उद्देश्य है कि बाल संरक्षण एवं बाल अधिकार से जुड़े मुद्दों पर हम समाज को जागरूक कर सके और बच्चों के प्रति दायित्वों का निर्वहन नीतिगत सिद्धियों के मुताबिक कर सके। ये बातें Jharkhand राज्य बाल संरक्षण संस्था के निदेशक राजेश्वरी बी ने राज्य ग्रामीण विकास संस्थान हेहल में आयोजित कार्यशाला में कही। Jharkhand राज्य बाल संरक्षण संस्थान के निदेशक राजेश्वरी बी ने कार्यशाला को संबोधित करते हुए कहा है कि उच्चतम न्यायालय द्वारा निर्देशित सड़कों पर रहने वाले घुमंतु बच्चों के लिए विशेष कार्य करने की जरूरत है। Jharkhand में डायन बिसाही के नाम पर सात माह में सत्रह हत्या। Jharkhand में डायन बिसाही और उससे होने वाली मौत के मामले थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। हाल ही में राजधानी Ranchi के सोनाहातू में तीन महिलाओं की पत्थर से कूच कर हत्या कर दी गई थी। इसके बाद गढ़वा जिले में एक महिला और उसके पति को डायन बताकर उस पर लाठी डंडे से मार मारकर अधमरा कर दिया। दाम्पत्य की शिकायत पर भवनाथपुर थाना की पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार भी कर लिया है। बता दें, महज दो साल में Jharkhand में डायन बिसाही के आरोप में अड़तीस लोगों की मौत के घाट उतार दिया गया। वर्ष 2021 में इक्कीस लोगों की हत्या कर दी गई थी। शिक्षकों व शिक्षा कर्मियों को अवकाश के लिए ऑनलाइन व्यवस्था। सरकारी शिक्षकों एवं कर्मियों को अब छुट्टियों की स्वीकृति के लिए कार्यालयों का चक्कर लगाना नहीं पड़ेगा, न ही उन्हें इसके लिए प्रधानाध्यापकों, बाबुओं और अफसरों की जी हुजूरी करनी होगी। आवेदन टेबलों पर लंबित भी नहीं रहेंगे, लेन देन की भी कोई बात नहीं होगी। अब शिक्षकों कर्मियों की छुट्टियां ऑनलाइन स्वीकृत होगी, वह भी समय पर। बता दें, स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने सभी शिक्षकों, कर्मियों व पदाधिकारियों के लिए मानव संपदा पोर्टल पर ऑनलाइन छुट्टी प्रबंधन मॉड्यूल को अपनाने का निर्णय लिया है। इसके लिए विभिन्न छुट्टी नियमों, सेवा शर्तों का पालन कराने के लिए वर्तमान में लागू छुट्टी प्रबंधन प्रणाली में व्याप्त कमियों की पहचान कर उन्हें दूर करते हुए नई ऑनलाइन छुट्टी प्रबंधन प्रणाली अधिसूचित की गई है।
25 सितंबर को होगी नर्सिंग प्रवेश परीक्षा। Jharkhand के सरकारी नर्सिंग स्कूलों में संचालित एएनएम तथा जीएनएम पाठ्यक्रमों में नामांकन के लिए प्रवेश परीक्षा 25 सितंबर को होगी। इसी तरह बीएससी नर्सिंग में भी नामांकन के लिए भी अलग प्रवेश परीक्षा इसी दिन होगी। दोनों प्रवेश परीक्षाओं में शामिल होने के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया गुरुवार से शुरू हो गई है। Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद ने ऑनलाइन आवेदन भरने की अंतिम समय सीमा 14 सितंबर निर्धारित की है। पार्षद द्वारा जारी सूचना के अनुसार से दोनों प्रवेश परीक्षाओं के लिए भरे गए ऑनलाइन आवेदन में किसी प्रकार का संशोधन 15 सितंबर तक हो सकेगा। देवघर एयरपोर्ट की सुरक्षा से हटाए जाएँगे Jharkhand पुलिस के जवान। देवघर एयरपोर्ट की सुरक्षा व्यवस्था से Jharkhand पुलिस के जवानों पदाधिकारियों को हटाया जाएगा। हाल में हुए उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री और भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे विवाद के बाद एसपी देवघर ने अपनी अनुशंसा पुलिस मुख्यालय और सरकार से की है। उन्होंने इन जवानों पदाधिकारियों के स्थान पर केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल को प्रतिनियुक्त करने की मांग की है। एसपी ने अपने पत्र में उक्त विवाद का ज़िक्र नहीं किया है। उन्होंने लिखा है कि देवघर हवाई अड्डा की सुरक्षा में लगे राज्य पुलिस के सुरक्षा कर्मियों को हवाई अड्डा की सुरक्षा का अनुभव नहीं है, जिसके चलते सुरक्षा व्यवस्था की निगरानी में कठिनाइयाँ हो रही है। Jharkhand के चार हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर से जुड़ेंगी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू शुक्रवार को प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का शुभारंभ करेंगी। इस अभियान का उद्देश्य टीबी से ग्रसित उपचाररत रोगियों के लिए सामुदायिक सहायता एवं सहभागिता सुनिश्चित करवानी है। मालूम हो कि सरकार द्वारा टीबी उन्मूलन के लिए मरीजों को हर माह पाँच सौ रुपये पोषण सहायता राशि उपलब्ध कराई जा रही है। सरकार की मंशा है कि इसके अतिरिक्त पोषण सहायता के लिए जनप्रतिनिधि, कारपोरेट, गैर सरकारी संस्थान या सामान्य नागरिक आगे आएँ, मरीजों को मदद पहुंचाएँ, कम से कम एक साल तक मरीजों को अपने स्तर से सहायता राशि दान करें। सरकार ने लक्ष्य तय किया है कि भारत को किसी सूरत में टीबी मुक्त देश बनाना है। रांची में कॉलेज में घुसकर शिक्षक की पिटाई। रांची के डोरंडा कॉलेज परिसर में एक शिक्षक की पिटाई उस वक्त कर दी गई जब वे एमबीए के छात्रों को पढ़ा रहे थे। उसी दौरान असामाजिक तत्वों ने कॉलेज परिसर में सिर्फ़ इस वजह से उसकी पिटाई कर दी गई क्योंकि उन्होंने कॉलेज की छात्राओं से छेड़खानी का विरोध किया था। इस मामले में आठ आरोपियों के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई गई है। मामले की जानकारी देते हुए कॉलेज के शिक्षकों ने बताया कि कॉलेज में घुसकर बाहरी लड़के छात्राओं के साथ छेड़खानी कर रहे थे, जिसका विरोध प्रोफेसर के द्वारा किया गया, जिसके बाद वे लोग शिक्षक से मारपीट करने लगे।
सरायकेला के 28 विधायक एमडीएम रिपोर्ट जमा नहीं किया। Jharkhand के सरायकेला खरसावां जिले के सरायकेला प्रखंड के 28 विद्यालयों के एचएम द्वारा समय पर मध्याह्न भोजन योजना की रिपोर्ट प्रखंड संसाधन केंद्र में जमा नहीं करने पर बीईओ दिनेश दंडपात ने शो काज जारी किया है। गुरुवार के 11 बजे तक स्पष्टीकरण नहीं देने वाले विद्यालय प्रबंधन पर कार्रवाई की जाएगी। आपको बता दें कि महीने की तीन तारीख तक पिछले माह का मध्याह्न भोजन का प्रतिवेदन प्रखंड कार्यालय में जमा करने का निर्देश दिया गया था। विधायक समरी लाल की विधानसभा सदस्यता हो सकती है रद्द। Jharkhand में कुल आठ विधायकों की विधानसभा सदस्यता इस समय खतरे में है। इनमें झामुमो के तीन विधायक यानी मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, विधायक बसंत सोरेन और पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर, भाजपा के विधायक बाबूलाल मरांडी व विधायक समरी लाल तथा कांग्रेस के विधायक इरफान अंसारी, विधायक नमन बिक्सल कोनगाड़ी व राजेश कच्छप शामिल हैं। लेकिन सबसे पहले जिन दो विधायकों की बारी है उनमें मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन, बाबूलाल मरांडी व समरी लाल शामिल हैं। इसके बाद बसंत सोरेन और इरफान अंसारी, नमन बिक्सल और राजेश कच्छप की बारी आने की संभावना है। सहायक अभियंता नियुक्ति परीक्षा आरक्षण मामला। Jharkhand हाई कोर्ट के chief justice doctor Ravi Ranjan, justice S N Prasad की अदालत में सहायक अभियंता नियुक्ति की पीटी परीक्षा में आरक्षण देने के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। अदालत में मामले में विस्तृत सुनवाई के लिए 26 सितंबर की तिथि निर्धारित की है। हालाँकि इस दौरान अदालत ने कहा है कि याचिका में अदालत के अंतिम फैसले से नियुक्ति प्रक्रिया प्रभावित होगी। साथ ही अदालत ने जेपीएससी को यह सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है कि इस मामले में जिन लोगों का साक्षात्कार लिया जा चुका है उन्हें हाई कोर्ट के आदेश की जानकारी दी जाए। बोर्डिंग स्टेशन पर नहीं पकड़े ट्रेन तो दूसरे को मिल जाएगी बर्थ। भारतीय रेल ट्रेनों में अब टीटीई की मनमानी पर ब्रेक लगेगा। चलती ट्रेन में यात्रियों को बर्थ के लिए न तो टीटीई के सामने गिड़गिड़ाने और न ही विनम्र करने की जरूरत पड़ेगी। नई व्यवस्था के तहत बर्थ खाली होते ही आरएसी और वेटिंग टिकट वाले को स्वतः ही यह आवंटित हो जाएगा। यह नई व्यवस्था धनबाद रेल मंडल की सोलह ट्रेनों में लागू हो गई है। अक्टूबर माह तक धनबाद कोडरमा गया जंक्शन के रास्ते होकर चलने वाली अन्य ट्रेनों में भी यह सुविधा शुरू हो जाएगी। गुमला में एनसीसी अफसर का दुस्साहस, सर्किट हाउस पर किया कब्जा। गुमला जिला प्रशासन के सर्किट हाउस के एक कमरे पर एनसीसी अधिकारी ने कब्जा जमा लिया था। वह पिछले चार साल से रह रहा था, किराया भी नहीं दे रहा था। यह अधिकारी छियालीस Jharkhand बटालियन एनसीसी का है। गुरुवार को जिला प्रशासन के आदेश पर उसके कमरे का ताला तोड़ा गया, कमरे से सामान बाहर निकाल दिया गया।
एनसीसी अधिकारी को सामान ले जाने का निर्देश दिया गया। नजारत उप समाहर्ता सिद्धार्थ शंकर चौधरी ने मजिस्ट्रेट की मौजूदगी में यह कार्रवाई की है। जब कमरे का ताला तोड़ने की प्रक्रिया शुरू हुई तो सर्किट हाउस में थोड़ी देर के लिए एनसीसी के अफसर और नजारत उप समाहर्ता के बीच बहसबाजी भी हुई है। हाई स्कूल टीचर के लिए आवेदन शुरू। Jharkhand के प्लस टू स्कूलों में इकतीस सौ बीस स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति के लिए गुरुवार से ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे हैं। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने ऑनलाइन आवेदन के लिए सात अक्टूबर अंतिम तिथि निर्धारित की है। पहले इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 25 अगस्त से ही ऑनलाइन फॉर्म भरे जाने थे, लेकिन बाद में इसकी तिथि बढ़ाकर 8 सितंबर कर दी गई। बुड्डू अनुमंडल का उन्नीसवां स्थापना दिवस मना। रांची के बुड्डू अनुमंडल का गुरुवार को उन्नीसवां स्थापना दिवस मनाया गया। सादे समारोह में अनुमंडल कार्यालय में स्थापना दिवस मनाया गया। इस मौके पर अनुमंडल सभागार में पदाधिकारी, कर्मचारी एवं अधिवक्ताओं की उपस्थिति में अनुमंडल पदाधिकारी अजय कुमार साव ने वृक्षारोपण किया। इस समारोह में उन्होंने कहा कि अनुमंडल के विकास और न्याय की सुलभ व्यवस्था के लिए प्रशासनिक स्तर से बुड्डू में सिविल कोर्ट और जेल का निर्माण यथाशीघ्र कराने का प्रयास किया जाएगा। सरकार की ओर से सिविल कोर्ट और जेल बनाने के लिए जमीन शीघ्र चिन्हित की जाएगी। पूर्वी सिंहभूम के बहरागोड़ा और बरसोल थाना प्रभारी सस्पेंड। पूर्वी सिंहभूम जिला अंतर्गत बरसोल और बहरागोड़ा थाना प्रभारी को एसएसपी प्रभात कुमार ने सस्पेंड कर दिया है। बरसोल थाना प्रभारी शशि कुमार बहरागोड़ा थाना से जब्त डीजल एवं केरोसिन तेल चोरी कर बेचने का आरोप लगा है। वहीं बहरागोड़ी थाना प्रभारी गौरव कुमार पर इस मामले में चौदह माह बीत जाने के बाद भी शशि कुमार के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं किए जाने के आरोप में सस्पेंड किया गया। वर्तमान बरसोल थाना प्रभारी शशि कुमार जब बहरागोड़ा थाना में अवर निरीक्षक के पद पर पदस्थापित थे, उस वक्त बहरागोड़ा थाना प्रभारी कुमार सौरभ छुट्टी में चले जगह जाने के बाद शशि कुमार द्वारा अवैध रूप से जब्त डीजल और केरोसिन तेल को रातों रात थाने से बेचने का आरोप लगा था। दुष्कर्म करने वालों को उम्र कैद। पोस्को के विशेष न्यायाधीश आसिफ इकबाल की अदालत ने नाबालिग से दुष्कर्म करने एवं उसका साथ देने वाले दो दोस्तों समेत तीन अभियुक्तों को अंतिम सांस तक कारावास की सजा सुनाई। अदालत ने मामले में दोषी करार बेडो थाना क्षेत्र के सेमरा गांव निवासी तीनों अभियुक्त संजय उरांव, संजय महली व राजू उरांव को आखिरी सांस तक जेल में रहने की सजा सुनाई। सजा के साथ दस दस हजार का जुर्माना भी लगाया है।
स्वास्थ्य विभाग में उन्नीस सौ पदों पर नियुक्ति। Jharkhand स्वास्थ्य विभाग में शीघ्र ही विभिन्न श्रेणी में उन्नीस सौ पदों पर नियुक्ति होगी। विभागीय मंत्री बन्ना गुप्ता ने गुरुवार को विभागीय पदाधिकारियों की बैठक में इसे लेकर शीघ्र अन्य आवश्यक प्रक्रिया पूरी करने के निर्देश दिए। हाल ही में हुई कैबिनेट की बैठक में इन पदों पर नियुक्ति को लेकर नियमावली में संशोधन पर स्वीकृति मिली थी। अस्पतालों में नए पद भी स्वीकृत किए गए हैं। उसके अनुसार मेडिकल कॉलेजों में शिक्षा संवर्ग के 100 चिकित्सकों की भी शीघ्र नियुक्ति होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.